तुमने बुलाया और हम चले आए। जी हाँ दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त sandeep maurya, आप देख रहे हैं संदीप बॉलीवुड। सबसे पहले एक बार फिर से सॉरी यार, इतना बिजी शेड्यूल था, मैं वीडियोस नहीं बना पा रहा था, क्योंकि आपको पता है मैं मेलोडीज़ के मैं रिव्यू करता था, बट उनका तो कुछ अलग ही सीन चल रहा है। रिव्यू की छोड़ो यार, उस गाने के सुनने का मन नहीं कर रहा, इतना कचरा उसमें काम आ रहा है। बट लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट की कि सर आज fighter मूवी का गाना आया, आप इसका रिव्यू कीजिए। तो मैं आप लोगों की डिमांड पे एक बार फिर से हाजिर हूं और कोशिश करूंगा कि मैं इसको अच्छे से रिव्यू कर सकूं और इस सॉन्ग की आपको एक एक बारीकी बता सकूं। माने कि hrithik roshan जी के बारे में मैं क्या बताऊं, जो गाना है इस गाने में यार क्या मतलब किया है इन लोगों ने काम, अब यही सब पता चलने वाला है। उससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दे, क्योंकि आपको मेरे आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट्स मिल जाए। तो ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं इस गाने का रिव्यू। और हाँ, उससे पहले मैं फिर से वही DISCLAIMER दे रहा हूँ, मैं जो भी रिव्यू कर रहा हूँ, माने कि मुझे जितना म्यूजिक का नॉलेज है, मैं अपनी सबसे अच्छी बातें बताने की कोशिश करता हूँ। बाकी आप लोग जाइए, खुद देखिए, खुद गाने को जज कीजिए। तो आइए हुजूर, चढ़ाते हैं हम आप पे अपने इस वीडियो का।
जी हाँ दोस्तों,
दोस्तों इस गाने के बारे में बता दूं, इस गाने का नाम है sher khul gaye। ये गाना आया है fighter मूवी का पहला गाना रिलीज हुआ है। इसके सिंगर हैं vishal shekhar, बेनी दयाल और शिल्पा राव। इसके म्यूजिक डायरेक्टर भी vishal shekhar सर ही हैं और इसके लिरिक्स राइटर हैं कुमार। और इसमें आपको नजर आएंगे ग्रीक गॉड, माने कि one of the most handsome actor, जिनको मैं कहता हूँ, जिनका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, हमेशा बचपन से इनका बड़ा फैन हूँ, hrithik roshan सर। इतने हैंडसम लग रहे हैं यार। और साथ में deepika padukone, अनिल कपूर और करण भी नजर आ रहे हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा म्यूजिक की। देखिए गाना जब शुरू होगा, आप इस गाने की बीट सुनो, धीरे धीरे से बीट स्टार्ट होगी। वो बीट जैसे ही शुरू होगी ना, एक नशा टाइप का चढ़ जाएगा। पार्टी एंथम सॉन्ग है और उस बीट में चार चांद लगाता है इसका, जिस तरीके से कंपोज किया गया, जिस तरीके से म्यूजिक के ट्रांजिशन डाले गए हैं, गजब का यूज किया गया पैटर्न इसमें। धीमे धीमे से नशा चढ़ेगा इस गाने में। जैसे कि दिखा रहे कि एक पार्टी है, कई दोस्त मिलके पार्टी कर रहे हैं, किसी चीज़ का जश्न मना रहे हैं, आज sher khul gaye, उस तरीके की इसकी लिरिक्स हैं। और लग रहा है कि एकदम खुला मस्ती माहौल के मूड में है, कोई विक्ट्री का जश्न मना रहे हैं। और जिस तरीके से hrithik roshan जी नज़र आ रहे हैं ना, माने कि यार कितनी बार दिल लेंगे सर आप। मैं इनका शुरू से ही फैन हूँ जब से कहो ना प्यार है आई थी। और hrithik roshan का डांस इस पे चार चांद लगा रहा, धीमे धीमे से स्टेप हैं, देखिए कैसे स्टेप कर रहे हैं, क्या मतलब खुमारी छा जाती है इस स्टेप में। ये स्टेप अभी ट्रेडमार्क बनने वाला है। और deepika padukone ने गजब की डांस स्किल्स दिखाई हैं और hrithik roshan deepika padukone बहुत ही अच्छे से इसमें झूमे हैं, माने कि झुमाया है। और मेन वीडियो का अट्रैक्शन hrithik roshan सर रहे हैं। इसकी कोरियोग्राफी मुझे बहुत अच्छी लगी डांस की, और वीडियो भी बहुत अच्छा है मस्ती के माहौल में। उसमें चार चांद लगाते हैं जब अनिल कपूर सर की एंट्री होती है। अभी भी देखिए कितने जवान लग रहे हैं यार, उनका डांस, उसका स्टाइल, एवरग्रीन अनिल कपूर सर, गजब की एक्टिंग की है। और करण भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। ओवरऑल मुझे गाने का वीडियो बहुत अच्छा लगा। और म्यूजिक मैं क्या ही बताऊं, vishal shekhar सर अभी पठान लेके आए थे, जो भी बनाते हैं एक ट्रेडमार्क छोड़ देते हैं, बहुत ही गजब का म्यूजिक है। उसकी लिरिक्स आप सुनेंगे, ऐसा लगेगा कि आज sher khul gaye, मतलब आज मुझे रोको ना टोको, आज मुझे मस्ती के माहौल में है। जब चार दोस्त मिलेंगे, बता देना पार्टी में आजकल जाम पे जाम टकराते हैं तो क्या माहौल बनता है, वही इस गाने में दिखाया गया है। और ओवरऑल इस गाने को गाया भी बहुत अच्छा है बेनी दयाल सर और vishal shekhar सर ने। शिल्पा राव की आवाज़ तो है ही सदाबहार। मुझे ये गाना अच्छा नहीं, बहुत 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 अच्छा लगा और ये गाना पार्टी एंथम बनने वाला है। और आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इस गाने में मुझे सबसे वो जो centre of attraction Hrithik Roshan sir है, मतलब काली ड्रेस में तो यार वो आग लगा रहे हैं, अभी भी कितने हैंडसम लग रहे हैं। और इस एज में जो इनकी एनर्जी लेवल है ना डांस का, गजब। इंडिया में डांस में इनके बराबर कोई नहीं। और ओवरऑल मुझे गाना बहुत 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 अच्छा लगा। और आपको मेरा रिव्यू कैसा लगा ये भी बताइए। और दोस्तों मैं कोशिश करूंगा आपको रेगुलर रिव्यूज़ देता रहूं, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। और बाकी कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं, मैं कभी समय पड़ेगा तो बताऊंगा या नहीं भी बताऊंगा, लेकिन अब मैं कोशिश करूंगा कि मैं वीडियोस बनाता रहूं। जय माता दी, जय किसान, लव you a lot.